नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AKTM education YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं iTi की नंबर वन Trade में गिनी जाने वाली Fitter Trade के बारे में। तो दोस्तों अगर आपको Fitter Trade के बारे में पूरी जानकारी चाहिए तो पूरा वीडियो आपको देखना पड़ेगा। साथ ही इसके बाद आपको कोई भी दूसरा वीडियो देखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ये मैं आपको गारंटी देता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और Trade के बारे में पूरी जानकारी देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम Fitter Trade के बारे में पूरे 15 पॉइंट कवर करने वाले हैं और जितने ज़्यादा पॉइंट आप देखेंगे उतना ही नॉलेज आपको मिलेगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करके अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर जरूर करें और ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोज को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे इस Trade की डेफिनेशन और इस Trade के इंट्रोडक्शन के बारे में। तो जैसा कि आपको नाम से ही लग रहा है, इस Trade का नाम है Fitter. तो Fitter की जो रिक्वायरमेंट होती है प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों सेक्टर में रहती है। खासकर कोई भी आपका मशीन का पार्ट रहे उसको खोलना, उसको बंद करना, उसकी चेकिंग वगैरह करने के लिए खासकर Fitter लोगों का यूज किया जाता है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि Fitter Trade में हमको एडमिशन किस प्रकार से मिलेगा। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हर स्टेट का अपना अलग रूल होता है। काफ़ी सारे स्टेट आपके मेरिट बेस पे एडमिशन लेते हैं, तो काफ़ी सारे आपके जो स्टेट हैं वो एंट्रेंस एग्जाम करवा के एडमिशन लेते हैं। तो जैसा भी आपके स्टेट में रहता है आप उसी प्रकार से एडमिशन ले सकते हैं। अब इस कोर्स के ड्यूरेशन के बारे में अगर हम बात करें तो जनरली ये दो साल का कोर्स रहता है जिसमें आपके चार सेमेस्टर रहते हैं। कहीं कहीं पर आपका सेमेस्टर एग्जामिनेशन होता है तो कहीं कहीं पर आपका ईयरली एग्जामिनेशन करवाया जाता है। अगर हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो यहाँ पे आपको कम से कम टेंथ पास होना जरूरी है, वो भी साइंस और मैथमेटिक्स के साथ में, तो आपको यहाँ पे आसानी से एडमिशन मिल जाएगा। कहीं कहीं पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कक्षा आठ या कक्षा बारह भी हो सकता है, बट टेंथ ही जनरली इसमें मांगा जाता है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं फीस के बारे में। तो फीस अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो आपकी एक साल की दो से तीन हज़ार रुपये ही लगती है, कहीं कहीं पे कम या ज़्यादा भी हो सकती है। लेकिन अगर प्राइवेट कॉलेज में आप एडमिशन लेते हैं तो यहाँ पे आपको पच्चीस से तीस हज़ार रुपये की फीस देनी पड़ सकती है एक साल में, या इससे ज़्यादा भी देनी पड़ सकती है। तो फीस आपकी कॉलेज टू कॉलेज चेंज होती रहती है, तो यहाँ पे फीस के बारे में आपको आपके जो भी कॉलेज पास कर रहा है वहाँ पर पता कर लेना चाहिए। साथ ही अगर हम स्कॉलरशिप की बात करें तो स्कॉलरशिप आपको जरूर मिल जाती है। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो वहाँ पर आपको जितनी भी आपकी फीस रहेगी सारी फीस लगभग आपको स्कॉलरशिप के थ्रू रिटर्न कर दी जाती है, तो यहाँ पे आपकी फीस जो है वो बच जाती है। प्राइवेट कॉलेजों में भी स्कॉलरशिप आपको मिल जाती है। अगर हम बात करते हैं कि किस तरीके का कॉलेज हमको चुनना चाहिए, तो सबसे पहले तो आपको कोशिश करनी है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में ही एडमिशन लेना है। अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलता है तो ऐसे में आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। आजकल काफ़ी अच्छे अच्छे प्राइवेट कॉलेज भी बन चुके हैं, तो वहाँ पर भी आपको आसानी से एडमिशन मिल जाएगा।
अब दोस्तों बात करते हैं सर्टिफिकेट के टाइप की, तो किस टाइप का सर्टिफिकेट आपको लेना चाहिए। सबसे पहले तो आपको कोशिश करनी है कि आपको एनसीवीटी कॉलेज में एडमिशन मिले, ताकि आपका जो सर्टिफिकेट रहे वो भी एनसीवीटी द्वारा ही रहे। अगर आपको नहीं मिलता है तो आप ऐसे में एससीवीटी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपको एनसीवीटी का जो एनसीवीटी गवर्नमेंट कॉलेज मिलता है तो आपके लिए सबसे अच्छी बात यहाँ पर रहेगी। एनसीवीटी गवर्नमेंट कॉलेज सबसे अच्छा कॉलेज माना जाता है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं अप्रेंटिसशिप के बारे में, तो अप्रेंटिसशिप के आपको ढेर सारे मौके मिल जाते हैं Fitter Trade से करने के बाद में। गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों सेक्टर में आपको अप्रेंटिसशिप के चांसेस मिलते हैं। लेकिन मेरा मानना यही कि अगर आपको गवर्नमेंट को जो है, गवर्नमेंट को भी कंपनी रहे या गवर्नमेंट को भी आपकी इंडस्ट्री रहे, जैसे कि रेलवे, अगर वहाँ पे आपको अप्रेंटिसशिप करने का मौका मिलता है तो आपके लिए सबसे अच्छी बात यही है। साथ ही अप्रेंटिसशिप जब आप, जब आप करते हैं तो वहाँ पे आपको स्टाइपेंड या सैलरी भी दी जाती है। लगभग आपको आठ हज़ार रुपये से लेकर के दस हज़ार रुपये तक का स्टाइपेंड दिया जाता है। अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर से करते हैं तो आपको आठ या दस के बीच में स्टाइपेंड मिल जाएगा। इसके अलावा प्राइवेट सेक्टर में भी आपको आठ दस हज़ार रुपये का स्टाइपेंड मिल जाता है। कभी कभी आपको ज़्यादा रुपये भी मिल जाते हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर iTi करने के बाद अब आगे अगर आप पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, तो दोस्तों हायर स्टडीज़ के लिए सबसे ऊपर आता है सीआईटीएस का कोर्स, जिसको हम जनरली सीटीआई के नाम से जानते हैं। तो सीटीआई कोर्स करने के बाद आप iTi में इंस्ट्रक्टर पद पे कार्य कर सकते हैं। इंस्ट्रक्टर को जनरली हम टीचर के रूप में भी जानते हैं, तो सीआईटीएस कर, कर सकते हैं आप। इसके अलावा आप पॉलीटेक्निक डिप्लोमा जो होता है उसको कर सकते हैं। इसके अलावा भी आपके काफ़ी शॉर्ट टर्म कोर्स अवेलेबल रहते हैं। अगर आप कमेंट करेंगे तो उनके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा। तो काफ़ी सारे कोर्सेज आपको iTi करने के बाद भी मिल जाते हैं। अब अगर हम बात करते हैं जॉब्स की अवेलेबिलिटी के बारे में, यानी कि कहाँ कहाँ पर आपको जॉब मिल सकती है, तो सबसे पहले आपका आता है गवर्नमेंट सेक्टर। गवर्नमेंट सेक्टर में भी आपका चाहे Fitter Trade है, चाहे आपका iTi का कोई भी अन्य Trade है, काफ़ी सारी वैकेंसीज लगातार टाइम टू टाइम आती रहती हैं। इसके अलावा प्राइवेट सेक्टर में आपको Fitter Trade वालों के लिए बहुत ज़्यादा जॉब है। आप किसी भी ऑटोमोबाइल कंपनी में चले जाइए, आपको आसानी से जॉब मिल जाएगी। तो यहाँ पे जॉब की कोई भी कमी नहीं है। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि आप अगर Fitter का जो कोर्स है वो करेंगे तो आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट यहाँ पे स्टडी करने के लिए मिलेंगे। तो सबसे पहले तो आपको आपकी जो Trade रहेगी उसकी थ्योरी पढ़ने को मिलेगी, यानी कि Fitter Trade में आखिर होता क्या है, किस तरीके से Fitter work करता है और Fitter को क्या-क्या चीज़ें पता होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। इसके अलावा आपको बेसिक मैथ और साइंस भी पढ़ाई जाएगी ताकि आप कैलकुलेशन कर सकें और थोड़ा आपको साइंस का भी अंदाजा रहे। इसके अलावा आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग भी पढ़ाई जाती है, साथ में आपको अन्य कोर्सेज भी पढ़ाए जाते हैं ताकि आपका ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सके। इसके अलावा अगर हम इसके बेनिफिट या एडवांटेज की बात करें तो मैंने एडवांटेज के लिए एक पूरा वीडियो अलग से बनाया है, वो जाकर के आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, उस पर भी काफ़ी अच्छा रिस्पांस आपका आ रहा है। वहाँ पर मैंने आपके यहाँ से दस से ज़्यादा बेनिफिट बताए, बताए हैं जिनको आप देख सकते हैं। और दोस्तों अभी भी अगर आपको आपके मन में Fitter Trade को लेकर के कोई भी डाउट है या आपको आइडिया कि किसी अन्य Trade के बारे में जानना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप हमको बता सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Social Media के लिंक मौजूद हैं, आप वहां पर भी हमको फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी आप हमको मैसेज कर सकते हैं, आपको पूरा रिप्लाई वहां पर दिया जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।